हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ History of RBI. तो आरबीआई के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। आरबीआई कब बना था, क्यों बना था और इसके आपके गवर्नर्स कौन थे, क्या-क्या करेंसी यहाँ पर रिलीज की गई थी, इन सब के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। सो, पहले हम बात करेंगे आरबीआई के बारे में। आरबीआई क्या है? एक सेंट्रल बैंक है जो रेगुलेट करता है या सुपरवाइज करता है इंडियन बैंकों को। अब इसमें आपके एनबीएफसीज भी आ जाते हैं, small finance bank, private sector bank या पब्लिक सेक्टर बैंक, ये सारे इंक्लूड होते हैं। इसके अलावा आरबीआई क्या करता है, जैसे इन्फ्लेशन हो जाता है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल भी आरबीआई करता है। करेंसी को इशू कौन करता है? आरबीआई करता है। या आपके जो फॉरेन एक्सचेंज होते हैं उसको मैनेज कौन करता है? तो आरबीआई करता है। तो ये सारी चीजें, सारे काम कौन करता है? आरबीआई, ठीक है। और एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है, आरबीओ, आरबीआई को बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। अब इसे क्यों कहा जाता है? Because example से समझते हैं। जैसे मुझे कार लोन लेना है तो मैं अपने बैंक के पास गई, मैंने उनसे कार लोन ले लिया, ठीक है। अब ऐसे ही जब बैंकों को जरूरत पड़ती है, बैंक जाता है आपका आरबीआई के पास, इसीलिए आरबीआई को बैंकों का बैंक कहा जाता है, ठीक है। अब आरबीआई को स्टैब्लिश कब किया गया था? तो फर्स्ट अप्रैल 1935 को स्टैब्लिश किया गया था आरबीआई को। और यहाँ पे कौन से एक्ट के तहत आरबीआई को स्टैब्लिश किया गया था? RBI act 1934 को, ठीक है। अब आरबीआई क्यों बनाया गया या इसका ख्याल क्यों आया? अब जब आपकी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी उसके बाद यहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिला था सारी दुनिया में, ठीक है। अब क्या हुआ, ब्रिटिशर्स को ये चीज़ आई ध्यान में कि देखो सारे बैंकों का जो है डाउनफॉल हो रहा है, तो अब एक रेगुलेटरी बॉडी हमें बनानी चाहिए जो बेसिकली बैंकों को डूबने से बचाए, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने 1926 में एक कमेटी तैयार की जिसका नाम था हिल्टन यंग कमीशन, या आप इसे बोल सकते हो royal commission on Indian currency and finance, जिनकी रिकमेंडेशन पे ये RBI Act 1934 जो है बना था। अब इन्होंने यहाँ पे जो है गाइडेंस किससे ली थी? बी आर अंबेडकर जी की जो बुक थी the problem of the rupee its origin and its solution, और 1934 में इस बिल को पास कर दिया गया और ये बना RBI Act 1934, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज जो नोट करने वाली है, जब आरबीआई एस्टैब्लिश हुआ था उस टाइम पे हेडक्वार्टर आरबीआई का आपका जो है कोलकाता था, ठीक है। अभी कोलकाता है, पहले यह होता था आपका कैलकाटा, ठीक है। नाउ यहाँ पे अब एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है that is यहाँ पे जो इनिशियल कैपिटल थी आरबीआई की वो कितनी थी जब आरबीआई एस्टैब्लिश किया गया था। तो कोई भी बैंक जब एस्टैब्लिश होता है तो उसके लिए एक कैपिटल रखी जाती है, ठीक है, कि एटलीस्ट वो कैपिटल आपके पास होनी चाहिए तब जाके आप बैंक को एस्टैब्लिश कर सकते हो। तो आरबीआई की इनिशियल कैपिटल उस टाइम पे कितनी थी? 5 करोड़ की, और यहाँ पे उन्होंने 5 लाख शेयर्स जो है वो अपने रेस किए थे, ठीक है। और यहाँ पे पर शेयर की जो प्राइस थी वो थी आपकी 100 रुपीज। तो उस टाइम पे मार्केट से इन्होंने 5 करोड़ के रुपए उठाए थे, ठीक है, ताकि आरबीआई को स्टैब्लिश किया जा सके। अब 1947 में इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली थी और उसके बाद यहाँ पे 1949 में आरबीआई को नेशनलाइज किया गया था। नेशनलाइजेशन का मतलब क्या होता है? That means कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर नेशनलाइज की गई है उसका मतलब ये होता है कि अब उस पर हक आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अब उसे रेगुलेट करेगी, ठीक है। नाउ अब हम बात करेंगे गवर्नर्स की। पहला गवर्नर कौन था आपका आरबीआई का, ठीक है। ऐसे ही सारे फैक्ट्स हम एक एक करके देखेंगे। तो पहला आपका गवर्नर आरबीआई का था बिफोर इंडिपेंडेंस, इनका नाम क्या था? सर ओसबॉर्न स्मिथ, जिन्होंने 1935 से 1937 तक ये काम इन्होंने काम किया था as a governor of RBI, ठीक है। वेरस अगर इंडिपेंडेंस इंडिया की बात करें, इंडिपेंडेंस इंडिया के बाद यहाँ पे सी डी देशमुख को गवर्नर बनाया गया था। अब यहाँ पे सोचने वाली बात है कि सबसे पहला गवर्नर कौन था जिसका जो है करेंसी नोट में सिग्नेचर था, ठीक है। कभी सोचा है आपने? तो देखो जेम्स ब्रेड ट्रेलर जो हमारे सेकंड गवर्नर बने थे आरबीआई के बिफोर इंडिपेंडेंस, इनका साइन जो है पहली बार प्रिंट किया गया था करेंसी नोट पे, ठीक है। अब मुझे ये बताओ एट प्रेजेंट जो शक्तिकांता दास जी हैं वो कौन से गवर्नर है इंडिया के, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, सॉरी। तो कौन से गवर्नर है, कौन से नंबर के, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। नाउ अब बात करते हैं हेडक्वार्टर की। जैसे मैंने आपको बताया था सबसे पहले जो हेडक्वार्टर था आपका आरबीआई का वो कलकत्ता में हुआ करता था, ठीक है, 1935 में जब स्टैब्लिशमेंट की गई थी। बट 1937 में इसे जो है शिफ्ट कर दिया गया था मुंबई में, ठीक है। कब शिफ्ट किया गया था? 1937 में। एंड 1940 में ये चीज़ नोट कर लीजिए, दैट इज 1940 में जो आरबीआई का अकाउंटिंग ईयर है वो चेंज कर दिया गया था जुलाई से जून, ठीक है। आप सभी को पता होगा अकाउंटिंग ईयर जुलाई से जून चलता है आरबीआई का, ठीक है। पहले ये कैलेंडर ईयर की तरफ से चलता था, जैसे जैन से दिसंबर होता है, ठीक है। अब फाइनेंशियल ईयर क्या होता है? फाइनेंशियल ईयर आपका कब से स्टार्ट होता है? अप्रैल से मार्च तक, ठीक है। नाउ अगर हम लोगों की बात करें, पुराना लोगो जो होता था आरबीआई का एंड अभी जो लोगो हमारा है आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है। तो यहाँ पे कॉमन क्या है और चेंज क्या है ये भी देखते हैं, ठीक है। तो पहले जो आपका सिंबल होता था या लोगो जो होता था उसमें पाम ट्री होता था, अभी हमने वही चीज़ यहाँ पे जो है ली है इनसे, और यहाँ पे इनका जो सिंबल है एनिमल का वो है लायन का, वेरस हमारा जो नेशनल एनिमल है टाइगर, हमने उसे यहाँ पे जो है अंकित किया है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ मुझे आप बताओगे, दैट इज कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कौन सी कंट्री का सेंट्रल बैंक जो है बना था इन 1947 टिल 1947 एंड टिल 1948। जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ आप। तो देखो अभी मैंने एक क्वेश्चन ये पूछा था कि शक्तिकांता दास जी हैं वो कौन से नंबर के गवर्नर हैं, तो वो है आपके ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर ऑफ आरबीआई, ठीक है, जो एट प्रेजेंट है। एंड 1947 में जो है म्यांमार, टिल 1947 म्यांमार का जो है सेंट्रल बैंक कौन था? आरबीआई। एंड 1948 तक पाकिस्तान का भी जो सेंट्रल बैंक था वो था आपका आरबीआई, ठीक है। तो आरबीआई ही उनके लिए सेंट्रल बैंक का काम कर रहा था पाकिस्तान के लिए 1948 तक एंड 1947 तक म्यांमार के लिए, ठीक है।
अब एक और क्वेश्चन जिसका आप मुझे आंसर दीजिए, दैट इज ऐसे कौन से आरबीआई के governor रह चुके हैं जो पीएम भी बने हैं इंडिया के, ठीक है। इसका कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर दीजिएगा। नाउ नेक्स्ट हम बात करते हैं आरबीआई के फंक्शन की। आपका पहला फंक्शन क्या है? मॉनेटरी अथॉरिटी, मींस ऐसी अथॉरिटी जो बेसिकली मनी की सप्लाई को कंट्रोल करती है और इसके लिए आरबीआई ने मॉनेटरी पॉलिसी भी बनाई हुई है। नेक्स्ट है regulator and supervisor of a financial system, मतलब सारे बैंकों का रेगुलेटर है, जो भी डायरेक्शन या गाइडेंस आरबीआई देगा वो सभी बैंकों को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। एंड सुपरवाइज भी करता है कि वो चीज़ जो भी डायरेक्शन इन्होंने दिए हैं वो फॉलो हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, अगर इनकेस नहीं हो रहे हैं तो उन पर पेनल्टी भी लगाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है manager of foreign currency, foreign exchange. So यहाँ पे आरबीआई क्या है, मैनेज करता है फॉरेन एक्सचेंज को भी। अब जैसे यहाँ पे डॉलर की अगर हम बात करें तो डॉलर के इक्वल में इंडियन करेंसी जो है वो ज़्यादा ज़्यादा उसकी वैल्यू ना हो जाए, ये भी कौन स्टेबिलिटी देखता है, सारा आरबीआई देखता है। एंड अगर ज़रूरत पड़े तो फॉरेन करेंसी को सेल और बाय भी कौन करता है, आरबीआई करता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आपका ऑप्शन है इशू ऑफ करेंसी, मतलब आरबीआई क्या करता है, करेंसी को इशू करता है। अब जैसे गोल्ड, गोल्ड हो गया या गवर्नमेंट बॉन्ड्स हो गए या एक्सचेंज बिल्स हो गए आपके, इनकी सिक्योरिटी के अगेंस्ट में आरबीआई जो है इशू करता है करेंसी नोट, ठीक है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे आपका है regulator and supervisor of a payment and settlement system. आप सभी को इस चीज से ही पता चल रहा है कि आरबीआई क्या करता है, रेगुलेट करता है और सुपरवाइज करता है पेमेंट सेटलमेंट सिस्टम को। एंड यहाँ पे ये इंट्रोड्यूस करता है, आरबीआई जो है इंट्रोड्यूस करता है efficient mode of payment system, किसके लिए, जो हमारी कंट्री की पब्लिक है, कि ताकि उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो फिल फुलफिल हो सके, ठीक है। सो, आप जानते हैं आरबीआई ने पहली बार जो है नोट कब रिलीज किए थे, कब इशू किए थे, ठीक है। तो 1938 में जो है पहली बार जो करेंसी नोट है reserve bank of india ने इशू किए थे और यहाँ पे प्रिंट होना स्टार्ट हो गया था 2, 5, 10, 50, 100, 1000 और 10,000 के नोट, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है, दैट इज 1946 में पहली बार डीमोनेटाइजेशन इंडिया में देखा गया था, ठीक है। और उस टाइम पे कौन कौन से नोट्स बंद कर दिए गए थे, thousand rupees, five thousand and ten thousand के, ठीक है। नाउ अब 1950 में क्या हुआ, 1950 में यहाँ पे इंडिया जो reserve bank of india है इन्होंने यहाँ पे चेंजेस करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। ब्रिटिशर्स चले गए थे, उसके बाद हमने यहाँ पे चेंजेस इंट्रोड्यूस करना स्टार्ट किया। पहले जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे किंग की यहाँ पे फोटो हुआ करती थी, बट बाद में इसे अशोक स्तंभ से रिप्लेस कर दिया गया था। एंड एक और चीज़ जो नोट करने वाली है दैट इज 1949 में जब हम आरबीआई नेशनलाइज हुआ था, इस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है न्यू डिजाइन दिया था एक रुपए के नोट के लिए, ठीक है। और एक रुपए का नोट कौन छापता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया छापती है, ठीक है। ये चीज याद रखनी है। अब 1953 में क्या हुआ, 1953 में जहां पे पहले यहाँ पे पूरा चीज इंग्लिश में प्रिंट हुआ करता था, वहीं पे हिंदी को इंट्रोड्यूस किया गया था हमारे करेंसी नोट्स में, ठीक है। 1953 में ये बदलाव लाया गया था।
अब यहाँ पे एक और चीज़ देखो, ये चीज़ याद रखनी है, 1946 में 1946 में पहली बार डिमोनेटाइजेशन देखा गया। उसके बाद 1954 में यहाँ पे दोबारा से ये जो नोट्स थे आपके 1000 के, 5000 के एंड 10000 के, ये दोबारा से री इंट्रोड्यूस किए गए थे, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है आपको। देन उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे आप नोट देख लो, ये जो नोट्स थे आपके पहले कैसे नजर आते थे, हज़ार का ये नोट है, ये 5000 का है एंड ये 10000 का है, ठीक है। अब 1978 में 1978 में दोबारा से यहाँ पे जो है डीमोनेटाइजेशन देखा गया। तो टोटल इंडिया की हिस्ट्री में अभी तक तीन बार डीमोनेटाइजेशन जो है वो हुआ है। पहला कब हुआ था? 1946 में, सेकंड आपका हुआ था 1978 में एंड थर्ड हुआ था 2016 में, जो मोदी जी ने करवाया था, ठीक है। नाउ यहाँ पे नेक्स्ट अगर हम बात करें तो धीरे धीरे जो है आरबीआई ने यहाँ पे अपने चेंजेस लाने शुरू किए और यहाँ पे जो पहले नोट होते थे ना उनका साइज बहुत बड़ा हुआ करता था, बट धीरे धीरे इसे भी रिड्यूस किया गया एंड 1967 में 1967 में जो सारे आपके नोट्स है उनका साइज रिड्यूस कर दिया गया, ठीक है, ये चीज़ याद रखना है। और साथ में ही 1969 में, ठीक है, 1969 में महात्मा गांधी जी की जो सीरीज थी उसे नोट पे आपको इसको अपीयर होना शुरू हो गया। मतलब कि यहाँ पे गांधी जी के जो आप देखोगे अगर पुराने नोट्स उठा के तो वहाँ पे गांधी जी की तस्वीरें आपको दिखेगी, उन्होंने क्या क्या काम किया है वो यहाँ पे प्रिंट होना स्टार्ट हो गया फ्रॉम 1969, ठीक है। नाउ यहाँ पे बीस रुपए का नोट और पचास रुपए का नोट जो है वो प्रिंट करना स्टार्ट कर दिया गया। फ्रॉम 1972 आपका जो है बीस रुपए का नोट प्रिंट होना स्टार्ट हो गया एंड 1975 में जो है पचास रुपए का इस टाइप का नोट जो है वो प्रिंट किया गया था, ठीक है। अब अब यहाँ पे एक और चीज जो नोट करने वाली है दैट इज 500 का नोट आपका कब प्रिंट करना स्टार्ट हुआ, तो 1987 में आपका 500 का नोट जो है वो प्रिंट करना स्टार्ट हुआ था। यहाँ पे आप इसकी इमेज देख सकते हो, ठीक है। पुराने नोट्स अगर आपने देखे होंगे तो ये आपको देखने को मिलेंगे। And please let me know in the comment section इनमें से कौन कौन से नोट्स आपके पास हैं और आपने देखे हैं, ठीक है, अपने चाइल्डहुड में, ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज़ जो नोट करने वाली है दैट इज 1980s तक आते आते जो हमारे नोट्स थे वो सारे ही चेंज होने लगे, उनका पैटर्न चेंज होने लगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि देखो यहाँ पे कौन कौन से चेंजेस हमें यहाँ पे लाए गए थे, ठीक है। तो 2000 में आपका जो है 2000 नवंबर, नॉट नवंबर, अक्टूबर, अक्टूबर 2000 में जो है आपका हज़ार रुपये का नोट फिर से इंट्रोड्यूस किया गया था एंड जो 500 का नोट था उसमें चेंजेस लाके उसका कलर चेंज करके इस टाइप का कुछ पैटर्न जो है फिर से लाया गया था, ठीक है, चेंज करके। और 2011 में एक और चीज़ अगर आपने नोट की होगी दैट इज़ कि यहाँ पे आपको कोई भी सिंबल जो है रुपए का नहीं दिख रहा है, ठीक है, अभी तक यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, जो भी आपने अभी नोट्स देखे वो सिंबल्स वहाँ पे आपको नहीं दिखे जो 2011 में इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये सिंबल जो था रुपए का ये सिंबल जो है छापना या आप बोल सकते हो प्रिंट करना जो है वो स्टार्ट हुआ था 2011 में, ठीक है। तो ये स्टैटिक क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन भी इसका बन सकता है। और यहाँ पे देखो एक चीज़ नोट करना आप, ये साइजेस भी लिखे हुए हैं तो साइजेस भी आपको एग्जाम में कभी पूछ लिया जाता है। तो ना यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, दैट इज 2015 में दोबारा से रीइंट्रोड्यूस किया गया था आपका एक रुपए का नोट, जो इस टाइप का आपका दिखता है, ठीक है। साइज इसका इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। एंड साथ में ही जो आपका थर्ड डिमोनेटाइजेशन हुआ था वो कब हुआ था, आप सभी को डेट भी याद हो गई, दैट इज एट्थ नवंबर 2016 को जो है नोटबंदी हुई थी, डिमोनेटाइजेशन हुआ था और ये थर्ड डिमोनेटाइजेशन था इंडिया की हिस्ट्री में, ठीक है। और इसी टाइम आपका जो है 2000 का जो नोट है वो लाया गया था, ठीक है, इंट्रोड्यूस किया गया था। अब देखते हैं यहाँ पे साइजेस जो करेंसी नोट्स एट प्रेजेंट हमारे चलन में है। पहला आपका है दस रुपए का नोट जो 63 बाय 123 इसका साइज है। Next is 63 by 129 mm twenty rupees note, 66 by 135 mm fifty rupees note. Next is hundred rupee note no note size 66 by 142 mm. Next is 200 note 66 by 146 mm, 500 note 66 by 154 mm and next is 66 by 166 mm और ये है आपका 2000 का नोट, ठीक है। अब मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना कि जो 200 का नोट है वो कब इंट्रोड्यूस किया गया था। नाउ अगर हम बात करें नोटों की, बहुत बात कर ली, अब नोटों को प्रिंट कौन करता है, तो आपकी एक एक है आपकी जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन करती है ऑर्गेनाइजेशन, एंड दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है जो आपकी आरबीआई ओन करती है, ठीक है। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन करती है वो है आपकी security printing and minting corporation of India limited, जो जिसका दो जगह जो है प्रिंटिंग होती है, पहला आपका नासिक महाराष्ट्र में, दूसरी देवास मध्य प्रदेश में, ठीक है। अब आरबीआई ओन जो ऑर्गेनाइजेशन है जो प्रिंट करती है नोट वो कौन सी है, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, जिसका जो प्रिंटिंग होती है मैसूर कर्नाटका में होती है, एंड दूसरी है सेलबोनी वेस्ट बंगाल में, ठीक है। अगर हम वहीं कॉइन की बात करें तो कॉइन जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो ओन मतलब जो सब्सिडरी है या बोल सकते हो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो प्रिंट करती है। कहाँ कहाँ पे ये प्रिंट होते हैं, मुंबई, नोएडा, कोलकाता, हैदराबाद, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है। एंड मुझे ये बताओ आरबीआई के जो म्यूजियम है उसके बारे में आप आप में से किस किस को पता है, ठीक है। तो जो आरबीआई म्यूजियम है ये आपका कहाँ पे है, दी आरबीआई म्यूजियम ये लोकेटेड है आपका कोलकाता में, ठीक है। नेक्स्ट आपका है मुंबई में, ठीक है, मुंबई महाराष्ट्र में और कोलकाता वेस्ट बंगाल में, ये दोनों म्यूजियम आपके लोकेटेड हैं। अगर आपको टाइम है तो प्लीज़ यहाँ पे ज़रूर जाइएगा और इसके बारे में ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं आरबीआई की बात हो ही रही है तो आरबीआई के एट प्रेजेंट जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं वो कितने हैं, ठीक है, या कितने होते हैं, तो टोटल कितने होते हैं, 21 होते हैं, जिसमें से एक आपका governor होता है, ठीक है, आठ आपके जो है आरबीआई के होते हैं, ठीक है, डेप्यूटी governor हो गए, ठीक है, और आठ मेंबर यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के होते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। टोटल जो सेंट्रल बोर्ड के डायरेक्टर होते हैं वो कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं, जिसमें से आपका एक governor हो गया, आठ आपके आरबीआई के पर्सन होते हैं और आठ आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पर्सन होते हैं। अगर मैं बात करूँ आरबीआई के ऑफिसेस की, तो कितने ऑफिसेज हैं या कितनी लोकेशन में आरबीआई के ऑफिसेज हैं, तो आपका आंसर यहाँ पे क्या होगा, टोटल थर्टी वन लोकेशंस में आरबीआई के ऑफिसेज हैं। ठीक है, नाउ नेक्स्ट हम बात करते हैं आरबीआई की सब्सिडीज की। तो टोटल एट प्रेजेंट जो है पांच सब्सिडरी हैं आरबीआई की। पहली आपकी है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण, जिसके बारे में हमें हमने पढ़ा। इसे 1955 में स्टैब्लिश किया गया था आरबीआई के द्वारा, ताकि जो डिमांड एंड सप्लाई है इंडियन रुपी नोट्स की उनको मेंटेन किया जा सके। नेक्स्ट यहाँ बात करें deposit insurance and credit guarantee corporation की, तो इसे आरबीआई ने स्टैब्लिश किया था ताकि जो आपके डिपॉजिट्स हैं उन पे इंश्योरेंस जो है प्रोवाइड किया जा सके एंड जो क्रेडिट फैसिलिटीज है उनकी गारंटी यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी सारे इंडियन बैंक्स को। नेक्स्ट है national payment corporation of India, इसे आरबीआई ने स्टैब्लिश किया था दो हज़ार आठ में और इसका मेन एम क्या है कि जो पेमेंट एंड सेटलमेंट होते हैं, सेटलमेंट सिस्टम होते हैं इंडिया के, उनको मैनेज किया जा सके। ठीक है, उसके मैनेजमेंट के पर्पज से इसको बनाया गया था। नेक्स्ट है रिजर्व बैंक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसे आरबीआई ने क्यों सेटअप किया था, ताकि जो information technology and cyber security needs है उनको इम्प्रूव किया जा सके और इंडियन बैंकिंग जो इंडस्ट्रीज है उसमें अच्छा काम किया जा सके। ठीक है, नेक्स्ट है Indian financial technology and allied services, इसको दो हज़ार पंद्रह में जो है स्टैब्लिश किया गया था आरबीआई के द्वारा और इसका मेन काम किया है ये डिज़ाइन, डिप्लॉय एंड सपोर्ट करता है आईटी रिलेटेड सर्विसेज को सारे बैंक बैंक्स में एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में हमारी कंट्री के और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में भी। ठीक है, सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो औरों को भी शेयर कीजिएगा। सो मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care, have a nice day and all the best for your preparations.